हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel study for ITI में। दोस्तों जैसा कि आपको पता है दोस्तों, ITI का एग्ज़ाम चल रहा है दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों लगभग लगभग अब सभी ITI छात्रों का एग्ज़ाम ख़त्म हो चुका है, ठीक है दोस्तों। कुछ ही ITI छात्र बचे हैं दोस्तों। जैसा कि आपको पता है कि आपका 10 जुलाई से दोस्तों, 10 जुलाई से 4 अगस्त के बीच आपका एग्ज़ाम होना था दोस्तों। इस बीच क्या होता है दोस्तों कि जो निमी है दोस्तों, आपका जो निमी है वो एकदम बढ़िया काम कर रही है, ठीक है दोस्तों। ये जो निमी है आपका बढ़िया काम कर रही है, समय से आपका पेपर करवा रही है, समय से सब कुछ करा रही है दोस्तों, ठीक है। तो इसका रिजल्ट भी जल्द ही आने की संभावना है दोस्तों। तो ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको पूरी डिटेल बताएंगे दोस्तों। और जैसा कि दोस्तों ITI exam के बाद सभी छात्रों के मन में डाउट होता है दोस्तों कि क्या हम पास हो पाएंगे कि नहीं दोस्तों, ठीक है। तो इस वीडियो के बाद आपको क्लियर हो जाएगा कि आप पास होंगे या नहीं होंगे, ठीक है दोस्तों। और इस बार दोस्तों जो ITI exam है दोस्तों, लगभग सभी ITI स्टूडेंट पास होने वाले हैं दोस्तों। कैसे होंगे वो भी मैं आपको इसमें एनालाइज करके आपको बताऊंगा। अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं दोस्तों तो आपको पता चल जाएगा कि आप पास होंगे इसमें या फेल होंगे। वैसे हमारा मानना है कि इस पेपर में दोस्तों, ठीक है, इस बार जो ITI exam चल रहा है उसमें लगभग लगभग सभी ITI स्टूडेंट पास होने वाले हैं दोस्तों, ठीक है। तो इस वीडियो हम ITI exam से रिलेटेड एनालिसिस करने वाले दोस्तों, आपको बताएंगे दोस्तों कि आपके कौन कौन से सब्जेक्ट में कितने क्वेश्चन है, पासिंग मार्क क्या है दोस्तों, ठीक है, सब कुछ इसमें चर्चा करने वाले दोस्तों। और सबसे मेन इंपॉर्टेंट है दोस्तों जो आपका रिजल्ट है दोस्तों, ठीक है, ITI का जो आपका रिजल्ट है दोस्तों, ठीक है, रिजल्ट वो कब आएगा दोस्तों, इस वीडियो में हम वो भी आपको बताने वाले हैं। क्योंकि एग्जाम के बाद सभी ITI के मन में प्रश्न रहता है दोस्तों कि हमारा रिजल्ट कब आएगा, तो इस वीडियो में उसकी भी चर्चा कर लेते हैं। और रिजल्ट के बाद दोस्तों बात आती है कि आपका जो marksheet और cirtificate जो होता है ITI का, ठीक है, वो कैसा होगा, कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, वो सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूं। क्योंकि जो अभी नए ITI के छात्र हैं दोस्तों उनको ये चीज़ मालूम नहीं रहती है, ठीक है दोस्तों। तो वो आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से मैं बताने वाला हूं दोस्तों। तो बने रहिए इस वीडियो में लास्ट तक। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाल बटन दबा कर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लीजिए, जिससे हमारी नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंच सके, ठीक है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे ITI exam जो आपका हुआ है दोस्तों वो दो सब्जेक्ट में हुआ है, ठीक है दोस्तों। एक तो आपका ट्रेड थ्योरी हुआ है दोस्तों, ठीक है, और दूसरा आपका एम्प्लॉयबिलिटी स्किल। तो चलिए दोस्तों हम आपको ट्रेड थ्योरी के बारे में बताते हैं दोस्तों कि ट्रेड थ्योरी का आपके कितने नंबर आप क्वेश्चन थे दोस्तों, कितने पासिंग मार्क क्या था दोस्तों, ये सब हम आपको इसमें एनालाइज करके आपको बताने वाले हैं दोस्तों। जैसे कि आप देख सकते हैं ट्रेड थ्योरी, ठीक है दोस्तों, जैसे आपका फिटर ट्रेड है, इलेक्ट्रीशियन ट्रेड है या कोई भी ट्रेड है, तो आपका इसमें ट्रेड थ्योरी में दोस्तों आपका क्या होता है कि आपके ट्रेड का थ्योरी और Workshop calculation and science और ईडी एक साथ क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। आप बात करें कितने क्वेश्चन नंबर ऑफ क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं दोस्तों, तो जो आपका ट्रेड थ्योरी होता है दोस्तों उसमें 38 क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं दोस्तों। Workshop calculation में दोस्तों आपसे 6 क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ईडी में भी आपसे 6 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये टोटल मिलाकर दोस्तों आपका टोटल क्वेश्चन जो होता है ट्रेड थ्योरी में वो 50 क्वेश्चन होता है। और दोस्तों ये जो एक क्वेश्चन होता है दोस्तों, एक क्वेश्चन आपका 2 नंबर का होता है, ठीक है। तो टोटल 50 क्वेश्चन का जो नंबर होता है टोटल कितने मार्क का होता है, 100 मार्क्स का होता है। इसमें आपका जो पासिंग मार्क है दोस्तों 33 है। दोस्तों इसी से आपका क्लियर हो गया होगा। जैसे कि दोस्तों अगर कोई स्टूडेंट नहीं भी पढ़ा है या एग्जाम से 2-3 दिन भी पढ़ा है, तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि दोस्तों पासिंग मार्क हमारा 33 है दोस्तों, ठीक है। तो अगर आपने दोस्तों मान लीजिए थ्योरी में आपने 12 क्वेश्चन आपको लग रहा है कि एकदम मेरा सही है, ठीक है दोस्तों, तो मान लीजिए इसमें से भी आप 3 क्वेश्चन सही कर लेते हैं और इसमें से भी आप 3 क्वेश्चन सही कर लेते हैं, तो आपका कितना हो जाएगा, 18 क्वेश्चन सही हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। दोस्तों ये Workshop calculation का जो क्वेश्चन है ये भी बहुत इजी आता है दोस्तों, फार्मूला बेसिस आता है। आपको कैसा क्वेश्चन आता है ये भी हमने अपने वीडियो में बताया है दोस्तों, ठीक है। और ये जो इंजीनियरिंग ड्राइंग है दोस्तों ईडी, इसका भी बहुत ही सिंपल क्वेश्चन आता है दोस्तों, ठीक है। तो इसको अगर आप 3 भी क्वेश्चन सही कर लेते हैं दोस्तों, अगर आप तुक्का भी लगाते हैं तो आपके कम से कम तीन से एक से दो तीन क्वेश्चन आपके तो 100% सही हो जाएंगे। तो ये 3 3 6 हो गया और 12 और 6 कितना हो जाएगा, 18। अगर आप 18 क्वेश्चन कर लेते हैं दोस्तों तो आपको पास हो जाएंगे। लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, ठीक है, आपका जो नंबर आप करेक्ट क्वेश्चन लिखा है, मतलब अगर आपको पास होने के लिए कितना क्वेश्चन सही करना है, 17 क्वेश्चन, यहाँ आपने 18 क्वेश्चन सही कर लिए हैं, ठीक है। अगर आप इसमें दोस्तों क्या कहते हैं कि मान लीजिए 10 क्वेश्चन आपका थ्योरी में सही है, बाकी आप अगर तुक्का भी लगाते हैं तो भी दोस्तों आपका क्या कहते हैं 6 से 7 8 क्वेश्चन तो 100% दोस्तों आपका 6 से 7 क्वेश्चन 8 क्वेश्चन दोस्तों 100% आपके सही तो होने ही होने हैं, ठीक है दोस्तों। अब ना कहिए कि दोस्तों अगर आपकी किस्मत खराब है तो हो सकता है ना हो, लेकिन अगर आप समझ के एकदम लगाते हैं क्वेश्चन तो आपका ये बाकी जो बचेंगे आपके 20 क्वेश्चन 28 क्वेश्चन, उसमें से अगर आप तुक्का भी लगाते हैं तो आठ क्वेश्चन या छः से आठ क्वेश्चन भी आपके सही हो जाएंगे, तो भी आपके कितने हो गए, अट्ठारह क्वेश्चन सही हो जाएंगे। अब बात आती है दोस्तों, क्या आप ट्रेड थ्योरी में अगर आपने मान लीजिए सत्रह नंबर या अट्ठारह क्वेश्चन सही कर लिए और इसमें इन WCS और ED में आपने एक भी क्वेश्चन नहीं सही सही किए, तो क्या आप पास होंगे या फेल होंगे दोस्तों? तो दोस्तों यहाँ पे हम आपको बता दें, जो ट्रेड थ्योरी है आपका, वो trade theory WCS ED का कॉम्बिनेशन है दोस्तों, ठीक है। आप चाहे इसमें से ले आके, अगर आप इसमें से पूरा क्या कहते हैं अट्ठारह क्वेश्चन सही कर लेते हैं तब भी आप, और अगर आप इसमें से एक भी क्वेश्चन अटैम्प्ट नहीं करते हैं, आपका इसमें से एक भी क्वेश्चन सही नहीं होता है, तब भी आपको पास कर दिया जाएगा, ठीक है। कुल मिला के पचास में से आपको सत्रह क्वेश्चन अगर आप सही करते हैं तो आप पास हो जाएंगे, ठीक है। इससे ज़्यादा करेंगे तो आपका नंबर अच्छे आएंगे, ठीक है। तो इतना तो आपको समझ में आ गया होगा। तो इसी से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस बार दोस्तों जो अधिकतर स्टूडेंट है वो पास होने वाले हैं, ठीक है। इसी तरह दोस्तों आइए हम आपको एम्प्लॉयबिलिटी स्किल भी दिखा देते हैं दोस्तों। एम्प्लॉयबिलिटी स्किल तो और भी आसान है दोस्तों, जैसे कि आप देख रहे हैं इसमें आपके जो नंबर आप क्वेश्चंस आते हैं दोस्तों वो 25 क्वेश्चन आते हैं। इसमें भी एक क्वेश्चन जो होता है वो दो नंबर का होता है और 25 क्वेश्चन आपका 50 नंबर का हो जाएगा। इसमें जो आपका पासिंग मार्क है वो 17 है दोस्तों, ठीक है। और इसमें आप देख सकते हैं कितने क्वेश्चन सही करने पे आप पास हो जाएंगे, तो 9 क्वेश्चन आपको सही करने पड़ेंगे। अब दोस्तों आप बताइए 9 क्वेश्चन तो सही हो ही सकते हैं ना दोस्तों। अब जैसे कि एम्प्लॉयबिलिटी में दोस्तों पूछता क्या है दोस्तों कि आपसे नॉर्मली कंप्यूटर से रिलेटेड पूछेगा दोस्तों, ठीक है, और मान लीजिए स्किल्स रिलेटेड पूछ लेगा आपसे, और इंग्लिश से रिलेटेड आपसे थोड़ा बहुत पूछ लेता है, ठीक है। तो अगर आप मान के चलिए आपके दोस्तों सात, ठीक है, मैं मान के चलता हूँ आपके सात क्वेश्चन एकदम सही हैं, बाकी अगर आप तुक्का भी लगाते हैं, अगर आप सही समझ के सोच समझ के अगर आप लगाते भी हैं तब भी आपके दोस्तों जो हैं तीन से चार अगर क्वेश्चन आपके सही हो जाते हैं तो आपके कितने हो गए इसमें सात, मैंने मान लिया चार क्वेश्चन सही हो गए और तो इसमें आपके टोटल ग्यारह क्वेश्चन सही हो गए, जबकि आपको कितना क्वेश्चन सही करना था, नौ क्वेश्चन। तो आप इसमें पास हो जाएंगे आसानी से। आपको ग्यारह क्वेश्चन सही करने में कितना नंबर मिलेगा दोस्तों, बाईस नंबर मिल जाएगा, जबकि पासिंग मार्क कितना है, सत्रह भी अगर आप लाएंगे तो पास हो जाएंगे। तो इस तरह से आप समझ सकते हैं दोस्तों कि ये पास होने का बहुत ही अच्छा उपाय है दोस्तों, ठीक है।
मतलब सब स्टूडेंट इसमें आसानी से पास हो सकते हैं अगर चाह लें तो। अब जिसकी किस्मत ही ख़राब होती है दोस्तों, उसी का क्या कहते हैं, तुक्का भी लगाएंगे तो भी आपसे नहीं बनेगा, ठीक है। अगर आप एग्जाम के समय एक दो दिन भी पढ़े हैं दोस्तों, ठीक है, कहीं से कोई भी वीडियो ही वगैरह ही देख लिए हैं तो आप हंड्रेड परसेंट दोस्तों पास होंगे एग्जाम में, ठीक है। इसमें कोई दो राय नहीं है दोस्तों, आप हंड्रेड परसेंट पास हो जाएंगे। वैसे भी लगभग ITI अब जो एग्ज़ाम हो रहा है ITI का, इसमें लगभग सभी ITI स्टूडेंट पास होते हैं दोस्तों, ठीक है। एग्ज़ाम से पहले अगर आप थोड़ा भी बहुत मेहनत कर लेते हैं तो आप पास हो ही जाते हैं, ठीक है दोस्तों। तो I hope दोस्तों आपका ये डाउट क्लियर हो गया होगा, ठीक है। और हाँ, एक चीज़ और बता दें दोस्तों कि ये जो trade theory W C S E D है दोस्तों, ठीक है, इसमें लोग सोचते हैं कि इसको भी पास करना पड़ेगा, इसको भी अच्छे नंबर लाने पड़ेंगे तब जाके पास, तो ऐसा कोई बात नहीं दोस्तों। अगर आप अड़तीस क्वेश्चन में से आप सत्रह क्वेश्चन या अट्ठारह उन्नीस क्वेश्चन सही कर लेते हैं, ठीक है, और उन्नीस क्वेश्चन का आपको कितना मिलेगा, अड़तीस नंबर मिलेगा, ठीक है दोस्तों। तो आप इसी में से पास हो सकते हैं, ठीक है। अगर आप इसमें से इसमें से नहीं भी कर पाए तब भी आपको पास माना जाएगा, ठीक है। अगर आप ये तीनों को मिला के आप क्या कहते हैं, मान लीजिए बीस क्वेश्चन सही करते हैं, ठीक है, तब भी आपको पास माना जाएगा, ठीक। तो इन तीनों को अलग अलग नहीं, ये कंबाइंड है दोस्तों, ठीक है। तो इसको आपको कंबाइंड आप पचास में से तैंतीस आपको लाना है तो आप पास हो जाएंगे, ठीक है। चलिए अब आपको बात कर लेते हैं दोस्तों जो आपका रिजल्ट है दोस्तों, ठीक है। रिजल्ट कब आएगा दोस्तों, तो हमने एक वीडियो बनाया था दोस्तों, आपने देखा होगा कि ITI डीजीटी ने क्या कहते हैं कि एग्जाम कैलेंडर जारी किया था, उसका मैंने वीडियो बनाया था, बहुत लोगों ने नहीं देखा था दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं। उसमें हमने बताया था जो दोस्तों आपका क्या कहते हैं कि ये देखिए CBT exam जो करवाने वाली थी वो दस जुलाई से आठ अगस्त के बीच करवाने वाली थी। और जो आपका रिजल्ट था दोस्तों, यहाँ पे रिजल्ट उन्होंने दिया था कि उन्नीस आठ दो हज़ार तेईस, मतलब उन्नीस अगस्त, उन्नीस अगस्त तक वो डिक्लेयर कर देगी, ऐसा निमी ने कहा है, ठीक है। डीजीटी ने अपने लेटर में कहा है कि रिजल्ट का जो डिक्लेरेशन करेंगे दोस्तों वो उन्नीस अगस्त दो हज़ार तेईस को कर देंगे। अब दोस्तों इस डेट के आगे पीछे भी हो सकता है दोस्तों, अगर निमी सही से काम करती रही तो I hope दोस्तों कि ये उन्नीस अगस्त को रिलीज कर देगी आपका रिजल्ट। ITI का जो रिजल्ट है दोस्तों वो उन्नीस अगस्त को आ जाएगा अगर निमी सही से काम करती रही, ठीक है।
तो ये आपका रिजल्ट का हो गया दोस्तों। रिजल्ट के बाद दोस्तों अगर आपको रिजल्ट कैसे डाउनलोड करना है दोस्तों, ठीक है, नए कैंडिडेट हैं, आपको नहीं मालूम है रिजल्ट कैसे डाउनलोड करना है, अगर आप जानना चाहते हैं दोस्तों तो हम आई बटन में या डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहे हैं दोस्तों कि रिजल्ट कैसे चेक किया जाता है दोस्तों, ठीक है। जब आपका रिजल्ट आएगा आप कैसे चेक करेंगे, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है वीडियो का, आप वहां जाके उसको ज़रूर देख लीजिएगा। और उसके बाद आ जाता है दोस्तों आपका marksheet, ठीक है दोस्तों, ITI का marksheet और cirtificate जो जारी होता है दोस्तों, रिजल्ट आने के बाद आप उसको अपना रिजल्ट एक्सेप्ट कर लेते हैं, उसके बाद आपको क्या कहते हैं आपका marksheet और cirtificate जारी कर दिया जाता है। marksheet और cirtificate कैसा होता है, इसको कैसे डाउनलोड करते हैं, निमी के वेबसाइट से भी, N C V T M I S portal से भी आप लोग इसको डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। एम आई एस पोर्टल से भी आप लोग इस, इस marksheet और cirtificate को डाउनलोड कर सकते हैं। कैसे डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों, तो उसका भी लिंक हम अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं, आप लोग जाकर देख लीजिए, ताकि जब रिजल्ट आए, cirtificate में marksheet आए तो आप उसको डाउनलोड कर सकें। तो दोस्तों ये marksheet जो आने का संभावना है दोस्तों वो सत्रह सितंबर तक दोस्तों आपकी ITI की marksheet और cirtificate भी आ जाएगी, क्योंकि सत्रह सितंबर को दोस्तों विश्वकर्मा पूजा रहता है दोस्तों, ठीक है, विश्वकर्मा पूजा रहता है, इसी दिन दीक्षांत समारोह का आयोजन किया जाता है, जिसमें ITI पास आउट कैंडिडेटों को ITI का marksheet एवं cirtificate प्रदान किया जाता है दोस्तों, जैसा कि पिछली बार हुआ था, तो इस बार भी होने की संभावना है। तो दोस्तों आपके क्या कहते हैं कि सत्रह सितंबर तक जो आपका marksheet और cirtificate जारी होने की संभावना है दोस्तों। डेट आगे पीछे भी हो सकती है निमी के अकॉर्डिंग, ठीक है। हमें जो इन्फॉर्मेशन पता चला दोस्तों हमने आपको शेयर कर दिया दोस्तों। तो I hope दोस्तों आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर अब भी कोई एग्जाम से रिलेटेड या रिजल्ट से रिलेटेड और आपके क्या कहते हैं cirtificate marksheet से रिलेटेड कोई भी डाउट अगर है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों आप लोग कमेंट बताइएगा ये वीडियो आपको कैसी लगी। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, ठीक है, एक लाइक तो आप लोग जरूर कर दीजिए और अपने ज़्यादा से ज़्यादा इसे दोस्तों में शेयर जरूर कीजिए, ठीक है, जिनको बहुत ज़्यादा डाउट है दोस्तों, अरे यार हम फेल हो जाएंगे दोस्तों, तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, इस ITI exam में अब लगभग सभी लोग पास होने वाले हैं, ठीक है। तो उनको भी वीडियो शेयर कीजिए ताकि उनको भी पता चले कि भाई उसका उनका एग्ज़ाम कैसा गया है, वो अपने एग्ज़ाम का एनालिसिस अच्छे से कर सके और रिजल्ट marksheet कब आ रहा है उसको भी पता चल सके। तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर जरूर कीजिए। और दोस्तों अगर आप लोग नए हैं हमारे चैनल पर तो लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए और क्या कहते हैं बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लीजिए, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।